हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? I hope so कि आप सब अच्छे होंगे। Exam point में आप लोग का स्वागत है। Exam point की तरफ से आप लोगों के लिए बीपीएससी पीटी एग्जामिनेशन में हर सब्जेक्ट में से कौन कौन इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें बीपीएससी हर बार क्वेश्चन पूछ रही है, इसके बारे में बताया जा रहा था। जिसे मैंने सबसे पहले आप लोगों के लिए इतिहास, उसके बाद अर्थशास्त्र, उसके बाद मैंने भूगोल, इन तीन सब्जेक्ट का मैंने पूरा कंप्लीट करवा दिया है। जो भी स्टूडेंट अभी तक इसका वीडियो नहीं देखे हैं वो लोग जाके प्लेलिस्ट में चेक करिएगा बीपीएससी पीटी से, तो आप लोग को मिल जाएगा और आप लोग देख लीजिएगा, आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के सेशन में मैं आज आपको राजनीतिक शास्त्र यानी कि पॉलिटिकल के इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने वाली हूँ और कुछ ऐसे ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपको मेंस एग्जामिनेशन में भी बहुत ज़्यादा आपका फायदा करने वाला है। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं कि बीपीएससी पीटी एग्जामिनेशन में पॉलिटिकल साइंस से 67 बीपीएससी में कहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, इसके बारे में बताया जाए। और साथ साथ इसको शुरू करने से पहले मैं बता देती हूँ, अब आप लोग थोड़ा सा तेजी कर दीजिए क्योंकि जनवरी पूरा खत्म हो चुका है। अब हम लोग के पास सिर्फ और सिर्फ तीन महीने बचे हुए हैं। तीन महीना में पीटी और मेंस दोनों लेके चलिएगा, मेंस को भी नहीं छोड़ना, मेंस के लिए भी एक दो घंटा निकालिए, लेकिन पीटी को भी ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। अब जितना हो सके आप लोग सेट प्रैक्टिस करिए, प्रीवियस प्रीवियस जितना भी आप लोगों ने पढ़ा है अभी तक पिछले वाला, उन सबको भी रिवाइज करिए। तो चलिए सेशन शुरू करते हैं। जो नए स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा ये यूजफुल वीडियो है, और जो पुराने स्टूडेंट है वो अपनी जो गलती कर रहे हैं वो सुधार कर सकते हैं इस वीडियो को देखकर। तो चलिए सेशन शुरू करते हैं। तो पॉलिटिकल में क्या क्या है पढ़ने के लिए, तो दिखाती हूँ मैं अभी आपको पॉलिटिकल में क्या क्या है पढ़ने के लिए। तो देखिए पॉलिटिकल में सबसे पहले तो देख लीजिए यहाँ पर कि पॉलिटिकल में सब्जेक्ट में कौन कौन इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो बीपीएससी पीटी और लगभग मेंस में भी यहीं से क्वेश्चन आता है। मेंस का वीडियो अभी तक नहीं बना है, बहुत जल्द पीटी जैसे खत्म होगा उसके बाद बीपीएससी मेंस में इंडियन ज्योग्राफी, इंडियन हिस्ट्री से कौन कौन टॉपिक है उसके बारे में बताया जाएगा। लेकिन मैं आपको बता देती हूँ ये पीटी एग्जामिनेशन में जो मैं आपको बता रही हूँ इसमें से कई ऐसे टॉपिक्स हैं, कई क्या लगभग ही पूरा ही पूरा ऐसे टॉपिक्स है जो मेंस एग्जामिनेशन में भी आपको फायदा करेगा। बस इसमें पर आप फर्क क्या है कि पीटी एग्जामिनेशन के लिए आप थोड़ा सा पढ़ने पड़ता है, मेंस के लिए उसको पूरा इतिहास की तरह पढ़ना पड़ता है स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक। लेकिन पीटी के लिए सिर्फ और सिर्फ डेट वगैरह याद कर लेते हैं हम लोग, उतना ही तक काम चल जाता है। तो पीटी के लिए ज़्यादा थोड़ा सा कम पढ़ना पड़ता है और मेंस के लिए पूरा खगालना पड़ता है। इसी बस इतना ही डिफरेंस है पीटी और मेंस के लिए। तो ये पीटी के एग्जामिनेशन में जो टॉपिक बता रही हूँ मेंस में भी आपको फायदा करेगा। तो चलिए क्या क्या है देख लेते हैं। तो पहला है भारत के संविधान का विकास का इतिहास, बिल्कुल भारत का संविधान का विकास का इतिहास। फिर भारतीय संविधान सभा। नेक्स्ट है भारतीय संविधान की उद्देशिका अथवा प्रस्तावना। देखिए उद्देशिका बोला जाता है या प्रस्तावना, इंग्लिश में इसको प्रीएम्बल्स बोला जाता है। मैं बता देती हूँ, जिस भी स्टूडेंट को नहीं पता होगा तो वो शुरुआत होता है हम भारत के लोग, भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी, इस तरीके से शुरू होता है और लास्ट में होता है संविधान को अंगीकृत अधिनियम और आत्मसमर्पित समर्पित करते हैं। ऐसे अगर आप मेरा सजेशन मानिएगा तो मैं आपको बता देती हूँ अपने स्टडी लेवल के सामने आप जरूर उद्देशिका यानी कि भारत का प्रस्ताविकता और प्रस्तावना चाहे उद्देशिका या प्रीएम्बल्स आप बोलिए उसको जरूर चिपका लीजिएगा और हर स्टूडेंट को ये जरूर आना चाहिए, ठीक है। तो ये अगला जो पॉइंट है कि भारतीय संविधान का उद्देशिका अथवा प्रस्तावना। फिर नेक्स्ट जो है वो भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत, आपको पता है कई सारे स्रोत हैं जिसे विदे हमारा भारतीय संविधान ने अपनाया है। फिर अगला देखिए उसके बाद है भारतीय संविधान की अनुसूची, बिल्कुल आगे उसके बाद है राज्यों का पुनर्गठन, बिल्कुल राज्यों का पुनर्गठन से क्वेश्चन बार बार पूछ रही है। फिर अगला है भारतीय नागरिकता, फिर मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य। मैंने एक साथ लिखा नागरिकता, फिर मौलिक अधिकार, फिर मौलिक कर्तव्य, ठीक है, इन तीनों को साथ में आप पढ़िएगा। फिर देखिए कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका, इन तीनों को बहुत ज्यादा बहुमूल्य है इस भारतीय संविधान में, आपको पता ही है कार्यपालिका विधायिका कानून बनाती है, कार्यपालिका लागू करती है और न्यायपालिका देखरेख करती है, ठीक है। इसको आप देख लीजिएगा भाई। भारत की सिंचित निधि, सिंचित निधि आपको पता ही है, जितना भी वेतन भर्ती मिलते हैं वो सिंचित निधि से ही किए जाते हैं। फिर देखिए भारत संविधान के संशोधन, देखिए संविधान में जो संशोधन हुआ है ना उसमें ज्यादा करके सबसे ज्यादा जो पूछा जाता है, मैंने यहाँ लिख भी दिया, ध्यान दीजिएगा, बयालीसवां संविधान संशोधन और अड़तालीसवां संविधान संशोधन। अब बयालीसवां संविधान संशोधन का बहुत ही आसान तरीके से आप लोग को समझ में आ रहा है कि कब हुआ है, इस भी अगर स्टूडेंट को याद नहीं रहता है तो चार और दो छः, चार और दो को प्लस कर दीजिएगा छः, यानी नाइनटीन फोर्टी सिक्स। और यहाँ पर फोर्टीवा, फोर्टीवा संविधान संशोधन कब हुआ है, डेट नहीं याद है किसी को, तो फोर और सॉरी यहाँ पे जो हो जाएगा फोर हो जाएगा, ठीक है, चार नहीं हो जाएगा बल्कि फोर हो जाएगा, forty four, four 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 को प्लस करिएगा तो एट्टी एट आ जाएगा, तो यानी कि नाइनटीन फोर्टी एट। ये दोनों से ज्यादा करके क्वेश्चन पूछे जाते हैं बयालीसवें संविधान संशोधन और चौवालीसवें संविधान संशोधन से, ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। यहाँ चौवालीस है, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ठीक है, इसको चौवालीसवें संविधान संशोधन, ठीक है। उसके बाद है पंचायती राज और राजभाषा और आपात उपबंध। देखिए आपात उपबंध में मैंने लिख भी दिया तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, ठीक है, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ, ठीक है, तीन सौ साठ वित्तीय, फिर राज्य आपातकाल, राष्ट्रीय आपातकाल, ठीक है। उसके बाद देखिए भारत के राष्ट्रीय चिन्ह, बिल्कुल इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा कि सबसे पहले हाथी की मोहर अपनाई गई थी भारतीय संविधान में, इस तरीके से कुछ क्वेश्चन आते हैं, इसको देख लीजिएगा। फिर उसके बाद जो है केंद्र राज्य संबंध, केंद्र राज्य संबंध से क्वेश्चन लगातार आते हैं। तो यही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बीपीएससी में जो इर्द गिर्द क्वेश्चन घूम रही है और बहुत ही बड़े बड़े टॉपिक्स नहीं है, आप किसी भी बुक से पढ़िएगा आपको पता चल जाएगा। खास करके बहुत सारे स्टूडेंट होंगे एम लक्ष्मीकांत बुक उठा के पढ़ना शुरू कर देंगे, नहीं, एम लक्ष्मीकांत बुक आपको नहीं पढ़ना है। कब पढ़ना है एम लक्ष्मीकांत? देखिए एम लक्ष्मीकांत बुक वही स्टूडेंट पढ़ते हैं जिनको बहुत अच्छे तरीके से पॉलिटी मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो पॉलिटी पढ़ को स्टार्टिंग में पढ़ने के लिए नाइन से ट्वेल्व तक की जो बुक होती है वो आप पढ़ लीजिए, आपका पॉलिटी उतना में कंप्लीट हो जाएगा।
उसके अलावा हज़ार दो हज़ार क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए, बस इर्द गिर्द वहीं के क्वेश्चन घूमते हैं और भी पॉलिटी से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, ठीक है। तो इतना ही आप कर लीजिएगा। अब इसके साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपके एग्जामिनेशन में इन सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है, इन सबसे ज़्यादा पूछा जाता है और मेंस में भी पूछा जाता है। अब वो पॉइंट क्या है मैं आपको बता देती हूँ, एक तरह से समझ लीजिएगा कि वो एक साइड का साइड सब्जेक्ट है जिसको आपको ध्यान रखना है। आपके निजी जिंदगी में भी कई बार इस सवाल को आपसे पूछा भी जा सकता है, इंटरव्यू लेवल तक आपसे पूछा जा सकता है, जो अभी मैं बताने वाली हूँ आपको, ठीक है। तो देखिए जो अभी मैं बताने वाली थी आपको वो है ये, कुछ ऐसे कुछ ऐसे आयोग हैं जिससे बीपीएससी क्वेश्चन पूछती है और बीपीएससी पीटी ही नहीं, मेंस ही नहीं, बल्कि इंटरव्यू में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इन सब चीज़ों को आप एक साइड से पढ़िएगा, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। देखिए जहाँ से मैं, मुझे भी कुछ टीचर लोगों ने इसके साथ साथ ये बताया क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछा हुआ है बीपीएससी का और भी आने वाले टाइम पे पूछा भी जाता है। बीपीएससी ही नहीं, हर किसी भी एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हो आप, ये सारे जो हैं आयोग उससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब क्या क्या आयोग है मैं आपको बता देती हूँ। मैंने सबका कुछ कुछ फुल फॉर्म भी लिख दिया है, हिंदी में लिखा है, इंग्लिश में आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। जिनको भी इंग्लिश में अगर नहीं समझ गूगल पे देखिएगा, सीबीसी का फुल फॉर्म करिएगा, गूगल बता देगा इंग्लिश में क्या होता है, ठीक है। तो देखिए सीबीसी का क्या होता है, तो हिंदी में होता है, इसको केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कहते हैं। एनसीडब्ल्यू कहते हैं जो हो जाएगा राष्ट्रीय महिला आयोग, ठीक है। उसके बाद एनसीबीसी, नेक्स्ट जो है हमारा एनसीबीसी है जिसको राष्ट्रीय अत्यंत पिछड़ा वर्ग आयोग कहा जाता है। एसटी एससी अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति। फिर एनएमसी राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, परिसीमन आयोग जिसको इंग्लिश में ये कहा जाता है, और एनएचआरसी जिसको राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नाम से जाना जाता है हिंदी में। इलेक्शन कमीशन निर्वाचन आयोग, यूपीएससी लोक सेवा आयोग, सीबीआई सीबीआई केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो, सीएटी केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण, सीएजी नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, पीएससी लोक सेवा लेखा समिति, वित्त आयोग, फाइनेंस कमीशन, योजना आयोग, प्लानिंग कमीशन और नीति आयोग, नीति कमीशन, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंस है। अब मैं आपको एक चीज बताने वाली हूँ, इन सबको पूरा कैसे किया जाए। तो ये सारे जो मैं आपको बता रही हूँ, एक एक चीज मेरे चैनल Exam Point पे बताया हुआ है। आप लोग प्लेलिस्ट में पॉलिटी के जाइएगा, हर एक चीज को मैंने अपने नोट्स, खुद का अपना नोट्स से आप लोग को मैंने बताया है, अपना नोट से सब कुछ बताया हुआ है। आप लोग एक बार पाँच मिनट चेक कर लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। ये सबको आपको ढूंढने की जरूरत कहीं भी नहीं पड़ेगा, एक ही जगह ये सब कुछ आपको मिल जाएगा। और ये जो आपको मैं बता रही हूँ एक साइड से है, इस साइड का एक, एक ऐसा पार्ट है पॉलिटी का जिससे क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक है। कहीं से भी आए, सीबीआई के बारे में पूछा जाए, सीजीए के बारे में पूछा जाए जिसको कैग कहा जाता है, लेकिन एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन यहाँ से आपका इलेक्शन कमीशन, एनएचआरसी, यहाँ से आपसे जरूर पूछा जाएगा ही जाएगा। इस बार एनएचआरसी आया था, इस बार आया था एक क्वेश्चन आया था कि राष्ट्रीय महिला आयोग के जो अध्यक्ष अभी कौन बने हुए हैं, ठीक है, कौन है, तो एक महिला है, आप सबको पता ही होगा, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कौन है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा हुआ है इस तरीके से, इन जो पार्ट्स मैं आपको बता रही हूँ उससे क्वेश्चन पूछने का पूरा संभावना रहता है, इसीलिए इसको एक जगह आप लिख लीजिएगा और फ्री टाइम में आप इसको देखिएगा। और दे, देखने के लिए सबसे कहीं भी ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी बुक, कोई भी कॉपी, कोई भी नोट्स की ज़रूरत नहीं है। मेरे चैनल Exam Point पे एक एक चीज़ मैंने अपने नोट्स से बता रखा है, आप लोग देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। मैं आपकी अभी अब मैं आपको अपना नोट्स भी दिखा देती हूँ, इन सब चीज़ों पे मेरा नोट्स बना हुआ है। तो देखिए ये मेरा नोट्स है, ठीक है, इसमें मैंने वो हर चीज़ जो अब मैंने अभी आपको बताया है वो हर चीज़ इसमें कंप्लीट कर रखा है मैंने। यहाँ से देखिए पॉलिटी मैंने लिख रखा है, सब कुछ इसमें एक एक चीज़ मैंने अपने हैंड रिटन नोट से कर रखा है। जो मैंने अभी आपको बताया सीवीसी, एनसीबी, यूएनएचआरसी, ये हर एक चीज़ के बारे में इसमें दिया हुआ है। मैं अभी आपको दिखा देती हूँ। देखिए इलेक्शन कमीशन देख रहे हैं आपको, मैं डायग्राम के थ्रू भी यहाँ बना लेती हूँ ताकि मुझे बहुत ही आसानी होता है, कम टाइम में डायग्राम के थ्रू मैं उसको रिवीजन कर लेती हूँ। तो देखिए एनएचआरसी पे बना हुआ है, एनएचआरसी के बारे में पूरा जानकारी दिया हुआ है। यही चीज़ मैंने अपने चैनल Exam Point के पॉलिटी के जो सेक्शन है उसमें मैंने आप लोगों को बताया है, आप लोग उसको देख लीजिएगा। हर एक चीज़ को मैंने अपने नोट्स से कंप्लीट किया है आपको, तो देख लीजिए इस सारे के सारे मैंने अपने नोट्स से आपको जो मेरा नोट्स जो बना हुआ है वो यूपीएससी के बारे में पूरा डिटेलिंग है। देखिए आप देख सकते हैं एक एक चीज़ के बारे में, देखिए यहाँ पे है हर एक चीज़ के बारे में मैंने यहाँ पर लिख रखा है। फिर आपको दिखा देती हूँ, देखिए पीएससी पब्लिक अकाउंट कमेटी, लोक लेखा समिति जिसको कहा जाता है, देखिए उसके बाद योजना आयोग के बारे में बताया हुआ है। हर एक चीज़ को मैंने अपने नोट्स के थ्रू नोट्स से बताया है आपको, उसमें आप लोग उसको जरूर देख लीजिएगा, आप लोग का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। इसको आपको ढूंढने की जरूरत कहीं भी जरूरत नहीं पड़ेगा। तो ये दो नोट्स हैं जो आपको कंप्लीट करना है पॉलिटी में। ये जो हो जाएगा आपका एक तरह से समझिए जनरल नॉलेज में काम आएगा, और ये जो आपका है ये है आपका पॉलिटी का पॉइंट्स जो Bpsc PT एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, और बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो मेंस में भी पूछे जाते हैं। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले लीजिएगा, और इसके अलावा मैं इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर भेज दूंगी, और टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल पर बहुत सारे स्टूडेंट को जो पीडीएफ चाहिए किसी भी सब्जेक्ट का, मैं फिर सेंड करते जा रही हूँ। जिस भी स्टूडेंट को किसी भी सब्जेक्ट का वो चाहिए उनको पीडीएफ मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं उस पर सेंड कर दिया कर दूंगी अपने टेलीग्राम पर, ठीक है। और बहुत सारे सेंड किए भी जा चुके हैं, जो भी मेरे टेलीग्राम चैनल चैनल से जुड़े हुए हैं उनको पता ही होगा। तो ये सारे चीज़ हैं जो आपको पॉलिटी में कंप्लीट करना है। और जैसा कि एक बात और था, मैं दो बात आपको इस सेशन में बताने वाली हूँ जो इंपॉर्टेंट है। पहला, आप एम लक्ष्मीकांत बुक लेके बिल्कुल भी पीटी की तैयारी मत करिएगा, कोई भी नॉर्मल सा बुक ले लीजिए, मार्केट में बहुत तरह तरह के बुक है, लेके आप पढ़िए, उतना बहुत है। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप ये मत सोचिए कि पॉलिटी से 10 से 12 क्वेश्चन आता है तो इतना सारा हमको तैयार करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको पता है बीपीएससी पैटर्न चेंज कर चुकी है। बीपीएससी अब पहले के अकॉर्डिंग क्वेश्चन नहीं पूछ रही है, आपको मालूम है।
बीपीएससी को मालूम पर चल चुका है कि सारे स्टूडेंट प्रीवियस के क्वेश्चन बैंक तैयार कर रखे रहते हैं, उनको सारा याद रहता है। उन्होंने अपना एक अलग तरीके का पैटर्न चालू कर दिया है। आप सबको देखे भी होंगे क्वेश्चन तो आपको पता चल गया होगा लेवल कटअप भी बहुत हाई जा रहा है, इसलिए हम लोग को भी तैयारी थोड़ा सा और ज़्यादा करना पड़ेगा। तो कोई भी स्टूडेंट कहेगा इसमें से तीन ही चार के पॉइंट्स आते हैं, तो बिल्कुल नहीं। आप यूपीएससी और बीपीएससी की तैयारी आपको पता है बहुत हाई हो रहा है। बीपीएससी रेगुलर होने की वजह से आप लोग को कटअप जो है वो बहुत ज़्यादा हाई हो रहा है, क्योंकि हर साल बीपीएससी को एग्जाम ले रही है। इस बार कोविड नाइन्टीन की वजह से थोड़ा सा ढिलाई हो गया, लेकिन ये बीपीएससी रेगुलर हो चुकी है। अब बीपीएससी रेगुलर होने की वजह से फॉर्म बहुत भरे जा रहे हैं, जिससे कटअप बहुत हाई हो रहा है। और कटअप हाई हो रहा है तो इसका वजह सिर्फ एक ही है, सारे स्टूडेंट वो चीज़ कंप्लीट कर चुके हैं जो बीपीएससी ने दे रखा है अपने सिलेबस में। इसीलिए थोड़ा सा हम लोग को हट के सोचना पड़ेगा, हम लोग को अभी से ही उसके लिए प्रिपेयर होना पड़ेगा कि कहाँ से क्वेश्चन बीपीएससी पूछे पॉलिटी में, उससे पहले ही हम लोग वो हर टॉपिक को कंप्लीट कर लेंगे। तो इतना जो है मैं आप, मैंने बताया आपको, इसको प्लीज़ कंप्लीट कर लीजिएगा। इससे एक टाइम में आप लोग का बीपीएससी निकल जाएगा। जो गलती मुझसे हुई है वही चीज़ मैं आपके साथ साझा कर रही हूँ। मैंने भी तीन चार पॉइंट्स लेकर पढ़ा था जो कि गलत था। तीन चार पॉइंट्स ऐसा कुछ नहीं है। आप बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, बिहार पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आपको आना इस सारे पॉइंट्स पे आपको कमांड करना बहुत जरूरी है, क्योंकि बीपीएससी कहीं से भी क्वेश्चन उठा कर डाल सकता है। और ये जो है आपका, ये तो आपका जो हो गया पॉइंट्स हो गया, ठीक है, पॉलिटी का पॉइंट्स हो गया, लेकिन ये जो आपका है ना, ये जनरल नॉलेज है, एक तरह से समझिए जनरल नॉलेज है आपके लिए। ये आपके बीपीएससी इंटरव्यू तक काम आ सकता है। बीपीएससी नहीं, जैसे कि मैंने आपको कहा कोई भी एग्जामिनेशन में इंटरव्यू तक आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सीएजी का वर्णन है हमारे भारतीय संविधान में कि नहीं, इलेक्शन कमीशन संवैधानिक है असंवैधानिक है, पूछा जा सकता है। जब आपको पता रहेगा तभी आप जवाब दे पाइएगा, इसीलिए इसको भी कमांड करना बहुत जरूरी है। तो आज का सेशन में मेरा जो इम्पोर्टेंस आप लोग को बताना था, जो उद्देश्य था कि पॉलिटी में किस तरीके से पढ़ना है और कितना पॉइंट्स पढ़ना है और क्या जो कुछ इंपॉर्टेंस ऐसे टॉपिक टॉपिक है या पॉइंट्स हैं जो आपको बहुत हमेशा हमेशा ही आपको बहुत फायदा करेगा अगर आपको याद रहेगा तो। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। और नेक्स्ट वीडियो जो मेरा रहेगा आप लोग के लिए वो रहेगा साइंस में। तो आपको पता ही है कि साइंस में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ आते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री या बायोलॉजी आते हैं। सबसे ज़्यादा बायोलॉजी से क्वेश्चन आते हैं। तो बायोलॉजी में सबसे ज़्यादा कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, साइंस में कौन कौन जगह पे क्वेश्चन पूछा जाता है, इसके बारे में बताया जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी आपके साथ नेक्स्ट वीडियो और नेक्स्ट सब्जेक्ट के टॉपिक्स के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सो मच.